हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नया वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Redmi 12C में किस तरह से आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं अपने मोबाइल में।
डायलर बटन पे क्लिक किया, फिर थ्री डॉट पे क्लिक किया, फिर सेटिंग पे क्लिक किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको शो करने लगेगा कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन। यहाँ पे ये दिया है कॉल रिकॉर्डिंग, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली इस कॉल रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको तीन ऑप्शन मिलता है। पहला ऑप्शन मिलता है आप डिलीट कितना दिन में अपना कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट करना चाहते हैं या कभी नहीं डिलीट करना चाहते हैं, तो नेवर पे क्लिक कर देंगे तो कभी नहीं डिलीट होगा। दूसरा ऑप्शन दिया है सात दिन के अंदर आप कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट कर सकते हो, चौदह दिन के अंदर डिलीट कर सकते हो, तीस दिन के अंदर डिलीट कर सकते हो। यानी कि जितना दिन पे आप क्लिक करोगे उतना दिन का कॉल रिकॉर्डिंग इसमें रहेगा और बाकी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तीसरे नंबर, दूसरे नंबर का ऑप्शन दिया है ऑलवेज कॉल रिकॉर्डिंग, यानी कि कोई भी नंबर से कॉल आए हमेशा आपके मोबाइल का कॉल रिकॉर्डिंग ऑन रहेगा। तीसरा ऑप्शन दोस्तों ये दिया है कि अगर आप चाहते हैं कि एक दो नंबर पे ही आपकी कॉल रिकॉर्डिंग हो, बाकी किसी नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग ना हो, तो उसी प्रकार से होगा। जो नंबर आप इसके अंदर सेव कर देंगे, ये नीचे ऑप्शन दे रहा है, इस पर आप सेटिंग कर दोगे वही नंबर पे आपकी कॉल रिकॉर्डिंग होगी, बाकी किसी भी नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होगी। अगर उसके अंदर आप पाँच नंबर सेव करके रखते हो तो पाँच नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग होगी, अगर दस नंबर रखते हो तो दस नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग होगी, अगर एक नंबर रखते हो तो एक ही नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग होगी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।